तो हे एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sandhya computer classes. मैं श्रवण कुमार एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने बेहतरीन मंच पे स्वागत करता हूं। RSCIT exam मुख्य परीक्षा 31 जुलाई 2022, अध्याय नंबर 10, मोबाइल डिवाइस या स्मार्टफोन के साथ में कार्य करना, चैप्टर वाइज वोकल प्रश्नोत्तरी रिवीजन फटाफट में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत। मेरे अभ्यर्थियों, आप जो है RSCIT exam के लिए सबसे विश्वसनीय चैनल के साथ में है जो आपको एग्जाम पैटर्न वाइज तैयारी करवाता है। हमसे जुड़ने के लिए हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कीजिए और हमारे टेलीग्राम अकाउंट को ज्वाइन कीजिएगा। देखिएगा, आज के सबसे पहले प्रश्न के साथ मैं स्वागत करता हूं आज के मोटिवेशनल कोट के साथ में कि आ, हे हे ज़िंदगी ज़्यादा कुछ ख्वाहिशें नहीं है तुझसे, मेरा जो है अगला कदम है जो पिछले से बेहतरीन हो। नमस्कार मेरे अभ्यर्थियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब मंच पे। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है आप सभी के सामने कि निम्न में से हैंड हेल्ड डिवाइस का प्रकार नहीं है। अब देखो, सबसे पहले तो आप बोलोगे कि सर ये हैंड हेल्ड डिवाइस क्या होता है। शून्य से आप सभी तैयारी मेरे साथ में कर रहे हो, निश्चित है आप एक बार मेरे भरोसे एग्जाम में बैठिएगा, आप इन 16 चैप्टर की सीरीज को देखिएगा, इसके बाद आने वाले जितने भी मॉडल पेपर है उनको आप देखिएगा, निश्चित ही एग्जाम में काफ़ी शानदार इस बार स्कोर होने वाला है। मेरे अभ्यर्थियों, प्लस सिक्स ईयर से भी ऊपर का मुझे एक्सपीरियंस है RSCIT exam के अंदर, तो किस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं और मेरा पर्सनली सेंटर है तो वहाँ से भी हम स्टूडेंट को बताते हैं और हर बार जो है स्टूडेंट अच्छे परसेंटेज के साथ में उत्तीर्ण होता है। तो बिल्कुल कतई चिंता वाली बात नहीं है, आप बिल्कुल एकदम सेफ जोन के साथ में है जो आपको एग्जाम पैटर्न वाइज तैयारी करवाता है। देखो, हैंडल डिवाइस मैं समझाना चाह रहा था और हैंडल डिवाइस का मतलब ये होता है कि ऐसे डिवाइस जिनको यूज़र हाथों में रख के आसानी से यूज़ कर सकता है, उन सभी डिवाइस को अपन क्या बोलेंगे, हैंडल डिवाइस बोलेंगे। तो सर क्या फीचर फ़ोन ये क्या होता है, तो मैं बोलूँगा कि सर जो फीचर फ़ोन आपका होता है ना, आजकल तो सभी के पास में स्मार्टफोन होगा, है ना, लेकिन इससे पहले आपने देखा होगा कि ऐसे फ़ोन हुआ करते थे जिसमें आपका इंटरनेट चलता था, गाने बजते थे, वीडियो देखे जाते थे, लेकिन स्मार्टफोन के जैसा नहीं था, है ना। तो वो वाला जो है आपका फीचर फ़ोन है। बाकी जो है स्मार्टफोन आपका हैंडल डिवाइस हो जाता है, टैबलेट भी होता है, फैबलेट भी होता है, लेकिन जब आप लैपटॉप को देखोगे तो आप यूँ पाओगे कि लैपटॉप को ईजिली हाथों में रख के यूज़ नहीं किया जा सकता। इसलिए मैं क्या बोलूँगा कि जो लैपटॉप होता है वो विद्यार्थी आपका हैंडल डिवाइस नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। अब देखो, यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग सिस्टम नाम दिया, नाम दिया। ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर वे सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपके सिस्टम को ऑन करवाने का काम करते हैं। ये सारी चीज़ें मैं अच्छे से आपको समझा चुका हूँ सेकंड चैप्टर के अंदर। तो आप जो स्टेप बाय स्टेप देख रहे हैं ना, उनको बिल्कुल दिक्कत आने वाली नहीं है। देखो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, और ऑपरेटिंग सिस्टम तो हालांकि सारे हैं, लेकिन आपसे क्या बोला है, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है। तो देखो विद्यार्थी, एंड्रॉयड लगभग स्मार्टफोन में आपके सामने एंड्रॉयड होगा, तो एंड्रॉयड लगभग सभी के मोबाइल में है। जब अपन एप्पल वाला मोबाइल लेने जाएंगे तो उसमें क्या होता है कि जो आपका ये ओएस होता है वो कौन सा होता है, एप्पल आईओएस होता है। कौन सा होता है, एप्पल आईओएस होता है। विंडोज़ फ़ोन भी आपने बहुत सारे मोबाइल के अंदर देखा होगा, जो आपके कंप्यूटर डेस्कटॉप की तरह काम करते हैं, उनके अंदर आपने देखा होगा। बाकी जो है लाइनक्स जो है ना, ये मेरे अभ्यर्थियों किसका होता है, आपका कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो ये इतनी सी बातें आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि विंडोज़ के जितने भी वर्जन आ जाए, विंडोज़ 98 आ जाए, विंडोज़ एनटी आ जाए, विस्टा आ जाए, एक्सपी आ जाए, 2007 आ जाए, है ना, 2008 आ जाए, 2010 आ जाए, 2011 आ जाए, यूनिक्स आ जाए, लाइनक्स आ जाए, मैक ओएस आ जाए, एम एस डॉस आ जाए, तो ये सारे नाम किसके हैं, कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम के हैं। बाकी मोबाइल वाले तो ये तीन ही होते हैं, एंड्रॉयड, आईओएस और एप्पल, सॉरी ये आपका विंडोज़ फ़ोन है ना। तो ये इतनी सी बातें क्लियर होनी चाहिए। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो जाता है, लाइनक्स हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से कौन सा गुप्त कोड सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर संस्करण की जानकारी देता है। तो मेरे विद्यार्थी देखो, अगर एग्जामिनर इस टॉपिक से टफ से टफ क्वेश्चन बनाएगा ना, तो फिर इस क्वेश्चन की बारी है, अदरवाइज तो नहीं पूछता है ना। एक बार पूछा था आ, आपके दो हज़ार जो बीस में एग्ज़ाम हुए थे, है ना, उसमें ये क्वेश्चन पूछा था, यानी कि कोई मेरे ख्याल से जनवरी में एग्ज़ाम हुए थे 2020 के अंदर, उसमें ये वाला क्वेश्चन पूछा था, है ना। तो यहाँ से जो है आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाता है, ये वाला। आपको दसवें चैप्टर में जाना है, अगर आपके पास में बुक होगी तो आप यूँ पाओगे कि दसवें चैप्टर में एक टेबल बनी हुई है, उस टेबल में से जो आपको मेजर मेजर जो इम्पोर्टेंट लगते हैं उन सभी को आप देख लेना। अदरवाइज़ अगर फिर भी किसी के पास बुक नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि आप में से काफ़ी ऐसे लोग होंगे जिन्होंने अभी तक न तो बुक देखी है, न ही अपना एडमिशन लेने के बाद में अपना सेंटर देखा है, है ना। तो ये ऐसे लोग भी बहुत सारे होंगे। तो भाई आपके लिए मैं ऐसे करूँगा कि जब मैं मैराथन क्लास लेके आऊँगा तो उसमें क्या करूँगा कि ये सारे गुप्त कोड मैं आपको बता दूंगा, है ना। तो अभी के लिए इसका जो करेक्ट आंसर कौन सा है, star H one two five eight zero star three six nine H करके आपके इससे क्या होगा, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर संस्करण की जानकारी देखने को मिलेगी। आगे बढ़ते हैं कि मोबाइल के बीच फाइलों को साझा करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो मेरे विद्यार्थियों, क्या गूगल मैप का उपयोग करेंगे? आप बोलेंगे नहीं सर। क्या प्ले स्टोर का उपयोग करेंगे? तो प्ले स्टोर से तो ऐप्स को इंस्टॉल या अनइंस्टॉल किया जा सकता है, जो शेयर करने वाला मामला तो यहाँ से फिट नहीं बैठ रहा है। तो उपरोक्त में से कोई नहीं तो होगा नहीं। सेरिट जो है, ये वाला जो है सेरिट है, एक्जेंडर है, शेयर करो है, ये सारे बहुत सारे नाम आपने ऐसे सुने होंगे जो किसकी तरह काम करते हैं, फाइलों को साझा करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन अगर आपसे पूछे तो आपको ऑप्शन में सेरिट ही नाम देगा, है ना। तो सेरिट क्योंकि आपके सिलेबस में लगता है <clears throat> इसलिए आपको याद रखना है। बाकी जो है गूगल मैप का आप याद रखना कि भाई जो गूगल मैप है वो रास्तों एवं दिशाओं को खोजने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि रास्ता खोजने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है। तो अभी मैंने बता दिया और आपको भी पता होगा किसका किया जाता है, गूगल मैप का किया जाता है। अब देखो गूगल मैप जो है किस अवधारणा पे काम करता है, तो मेरे विद्यार्थियों जी I S क्या है, जी I S यानी कि जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, भौगोलिक सूचना प्रणाली। क्या है? भौगोलिक सूचना प्रणाली, ये आपका जी I S होता है। लेकिन देखिएगा अगर आपसे बोलेगा कि आपकी लोकेशन ट्रैक करने के लिए किस लोकेशन का इस्तेमाल करता है, तो आपके जीपीएस लोकेशन ट्रैक करता है। कौन करता है? जीपीएस लोकेशन ट्रैक करता है। और जीपीएस का पूरा नाम होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। क्या होता है? Global positioning system. इन दोनों में से एक पूरा नाम जो है इस बार आपसे पूछा जा सकता है, है ना। ये मेरी ओर से जो अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं ना वो मैं थोड़े आपको ज़्यादा बताता हूँ। देखो ब्लूटूथ जो है इससे छोटी दूरी पे फाइलों को भेजा जाएगा और ब्लूटूथ किस प्रकार का नेटवर्क होगा तो आपको बोलना है पेन प्रकार का नेटवर्क होगा। पेन का अगर पूरा नाम पूछे तो permanent sorry personal area network होता है। कौन सा होता है? Personal area network. Sir ये जो नेटवर्क है ना ये मेरे विद्यार्थियों आपके तीन प्रकार के होते हैं। कभी कभार ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है, हालांकि सिलेबस में तो नहीं है, लेकिन देखो अगर आपसे नेटवर्क का जब भी क्वेश्चन पूछे ना तो ये तीन आपके नेटवर्क होते हैं, लैन, वैन और मैन। लैन का पूरा नाम पूछे तो लोकल एरिया नेटवर्क, अगर वैन का पूछे तो वाइड एरिया नेटवर्क और मैन का पूछे तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है। ये तीनों नाम आपको पता होना चाहिए। हालांकि जो ब्लूटूथ वाला पेन है ना वो मेजर टाइप तो नहीं है, बट नेटवर्क का टाइप तो होता है, है ना। विंडोज़ स्टोर से आप क्या कर सकते हो, आपके सिस्टम के अंदर आप जो है किसी भी फाइल, कोई वीडियोस हो सकता है उसको डाउनलोड वगैरह आप कर सकते हैं। तो इतनी सी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं कि हॉटस्पॉट के लिए किस कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है। तो मेरे विद्यार्थी जो हैं हॉटस्पॉट के लिए आपको वाईफाई कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है। वाईफाई का पूरा नाम तो आपको बताना है वायरलेस क्या होता है मेरे विद्यार्थियों, वायरलेस फिडिलिटी क्या होता है, वायरलेस फिडिलिटी आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। तो ये इतनी सी बातें आपको क्लियर यहाँ से होनी चाहिए। बाकी जो है ब्लूटूथ जो है आपका लैंड पर सॉरी पेन प्रकार का नेटवर्क है, छोटी दूरी से फाइलों को भेजने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से कौन सा एक ओपन सोर्स, ओपन सोर्स का मतलब होता है सभी के लिए निःशुल्क, सभी के लिए खुला है ना, मोबाइल ओएस कौन सा है। तो देखो अगर open source mobile operating system की बात करें ना तो आपके सामने आप किसका नाम लोगे, सॉरी आप किसका नाम लोगे, आपको नाम लेना है एंड्रॉयड का नाम लेना है। किसका लेना है, एंड्रॉयड का, क्योंकि एंड्रॉयड लगभग सभी के पास में है और ये वाला आपका कैसा है, ओपन सोर्स जो है मोबाइल ओएस होता है। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से एंड्रॉयड मोबाइल ओएस कौन सा है। आपसे नवीनतम एंड्रॉयड बोला है ना, नवीनतम एंड्रॉयड मोबाइल कौन सा है। तो देखो अगर आपसे पूछे कि एंड्रॉयड का सबसे पुराना वर्जन, तो आपको क्या बताना है, एस्ट्रो। क्या बताना है, एस्ट्रो। फिर ये फ्रेयो है, जिंजर बेड है, मार्शल मेलो है, ये सारे आए तो थे, लेकिन सबसे नवीनतम आपके बुक के अकॉर्डिंग, हालांकि मुझे पता है कि अभी आपके बुक को तो अपडेट होते हुए एक साल लगभग हो चुका है, डेढ़ साल लगभग हो चुका है, तो हो सकता है कि अब मार्केट में कोई नया वर्जन हो, लेकिन अपने तो अपने बुक के अकॉर्डिंग पढ़ना है। तो बुक के अकॉर्डिंग जो है आपका कौन सा है, नोगाट 7.0 होता है। कौन सा होता है, नोगाट 7.0। आपसे क्वेश्चन करें कि नवीनतम एंड्रॉयड मोबाइल ओएस कौन सा है, तो आपको बताना है नोगाट 7.0 होता है। कौन सा होता है, नोगाट 7.0। मेरे विद्यार्थियों सेशन पसंद आए तो ईमानदारी के साथ में सेशन को लाइक ज़रूर करना और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आपको ज़रूर करना। अगर मेहनत पसंद आए तो मेरे विद्यार्थी आप कर सकते हैं। और आप काफ़ी लोगों की डिमांड थी कि सर जो है आज जब मैंने मॉर्निंग से वीडियो नहीं डाले थे तो आप काफ़ी लोग कह रहे थे कि सर जो आपने चैप्टर वाइज एमसीक्यू क्यों रोक दिए हैं। तो मेरे विद्यार्थियों देखो, आप जैसा आप खुद भी देख सकते हो कि पिछली बार आपसे कम कैंडिडेट थे, है ना। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि सारे ऐसे हैं, लेकिन पिछली बार आपसे कम कैंडिडेट थे, लेकिन फिर भी जो है चैप्टर वाइज जो एमसीक्यू की डिमांड ज़्यादा थी। लेकिन इस बार ज़्यादा कैंडिडेट होने के बाद में भी जो है ज़्यादा कुछ आपकी मुझे जो है आपकी रुचि दिख नहीं रही है। तो मैं तो यही चाहता हूँ कि भाई जब मैंने तो एक बार स्टार्ट कर दिया तो पूरा करवाना नहीं है, बाकी जो है ये कर सकते हैं, नहीं तो फिर मुझे भी मॉडल पेपर ही लाने हैं, है ना। मॉडल पेपर तो लाने ही है, बट मैं ये सोच रहा हूँ कि एक बार जो अगर आपका डाउट क्लियर हो जाए तो लगभग सारी चीज़ें आप इजीली कर पाओगे। मेरा टारगेट तो यही है, बाकी आप जानो एग्ज़ाम आपको देना है तो ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे, है ना। निम्न में से कौन सा ऐप नागरिकों के मुद्दों को हल करने और समाधान प्रदान करने के लिए बनाया गया है? तो मेरे विद्यार्थियों यहाँ से आपका राजस्थान संपर्क बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अब देखो राजस्थान संपर्क में पांच स्टेप होते हैं, ये बार बार मैं आपको बता चुका हूँ। रजिस्ट्रेशन होता है, मॉडरेशन होता है, एलोकेशन होता है, डिस्पोजल होता है, वेरिफिकेशन होता है। क्या होता है? वेरिफिकेशन होता है। आपसे बोलेगा कि राजस्थान संपर्क में कौन सा स्टेप नहीं होता है, तो मेरे विद्यार्थियों याद रखना है स्क्रूटिनाइजेशन नहीं होता। कौन सा नहीं होता? स्क्रूटिनाइजेशन नहीं होता है। तो ये इतनी सी बातें क्लियर होनी चाहिए। ये वाला जो ऐप है आपकी ऑनलाइन शिकायत निवारण हेतु इसको बनाया गया है। बाकी जो है ईपीडीएस का पूरा नाम अगर पूछे तो इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है। आपसे बोला है कि ब्लूटूथ किस प्रकार का नेटवर्क होता है, तो मैंने बार बार बता दिया है आपके पैन प्रकार का होता है। पैन का पूरा नाम जो है पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है। आगे बढ़ते हैं, आपसे पूछा है ईपीडीएस का पूरा नाम पूछा है, और ईपीडीएस का जो पूरा नाम होगा वो आपका क्या होगा? इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होगा। क्या होगा? इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन। एक क्वेश्चन यहाँ से कंफर्म पूछेगा आपको, ईपीडीएस से एक क्वेश्चन तो बनने वाला ही है। अब देखो ईपीडीएस का हो सकता है आपसे पूरा नाम पूछे इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और या फिर आपसे पूछेगा कि ईपीडीएस के संदर्भ में बीपीएल का पूरा नाम तो बिलो पॉवर्टी लाइन, एपीएल का पूछे तो अबव पॉवर्टी लाइन, फिर आपसे पूछे कि एमएसपी का पूरा नाम तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस, फिर आपसे पूछे एफपीएस का पूरा नाम तो फेयर प्राइस शॉप। ये इतनी सी बातें, अगर ये पांच क्वेश्चन आपके क्लियर है ना तो यहाँ से आपके दो नंबर बिल्कुल ही पक्के होने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से कौन सा स्क्रीन लॉक एंड्रॉयड डिवाइस पर उपलब्ध होता है। तो मेरे विद्यार्थियों पैटर्न भी होता है, पिन भी होता है, पासवर्ड भी होता है, उपरोक्त तो सभी आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट हो जाता है। पैटर्न से एक बार क्वेश्चन आया था कि नौ बिंदुओं की एक विशिष्ट श्रृंखला, तो ये आपको श्रृंखला दिख रही है नौ बिंदुओं की, जहाँ से आप कोई विशिष्ट जो है बिंदुओं से बिंदुओं के द्वारा पैटर्न को एक्सेस करते हो। तो मान के चलो मैं ये कुछ भी यहाँ पे पैटर्न बना रहा हूँ और इसमें मुझे बिंदु भी नौ दिख रहे हैं, तो ये वाला कौन सा है, लॉक कौन सा है, पैटर्न लॉक होता है। तो जितने भी एक्स्ट्रा बातें बोल रहा हूँ उनको भी आपको पता रखना है ताकि एग्जाम में अगर पूछी जाए तो आपकी आपका जो क्वेश्चन है गलत नहीं होना चाहिए। आगे पूछा है जीपीएस का पूरा नाम, तो global positioning system, option B जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाता है। अगर जीआईएस पूछे तो बताना है जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। इतनी सी बातें।
जो है आपको क्लियर होनी चाहिए। मेरे विद्यार्थियों यहाँ तक ही थी आपकी जो है, अ, एम सी क्यू दसवीं टॉपिक की। I hope आपको सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर सेशन पसंद किया है तो सेशन को लाइक करें और चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मोटिवेशन बनाए रखने के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और एक प्यारी सी कमेंट ज़रूर दें। मेरे विद्यार्थियों 31 तारीख के दिन बिल्कुल पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आप एग्जाम में बैठना, जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा एक बार के लिए करना, निश्चित ही अच्छा परिणाम आपको देखने को मिलेगा। एक बार यकीन करके देखिएगा, इस बार महादेव की सौगंध एग्जाम में मुकाबला टक्कर का होने वाला है। यानी जो विद्यार्थी इस प्लेटफॉर्म के साथ में पढ़ेगा अपने आप को सहज महसूस कर पाएगा एग्जाम हॉल के अंदर और एग्जाम के इस बार गर्दे उड़ने वाले हैं। तो अभी के लिए इतना ही। I hope आप जो है अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे और मस्त होंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नेक्स्ट सेशन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।